हेलो, आप सभी का स्वागत है Naveen gk gs YouTube channel पे। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और आप सभी को एक गिफ्ट मिलने वाला है इस वीडियो में, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, जानकारी मिल जाएगा आप सभी को क्या मिलेगा इस वीडियो में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में कहा था girls के लिए प्रॉपर रूप से वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ITI mop up round result जो है सभी girls छात्र देख लीजिए कब आपको जो है आना है पटना, क्योंकि जो है तीन से चार बार जो है girls का रोल नंबर शो हो रहा है, ठीक है। तो समझना बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए। तो चलिए समझ लीजिए, आप लोग को चेक करके भी बता देंगे, ठीक है। तो इसमें गिफ्ट के तौर पर क्या मिलेगा आपको, तो मेरा मोबाइल नंबर मिलेगा, ठीक है। आप कैसे मिलेगा वो हम अंत में बताएंगे, तो आप लोग बने रहिएगा अंत तक। तो पहले चलिए देखते हैं, काफ़ी बच्चे का कमेंट आ रहा है, वो कमेंट को भी सॉल्व करेंगे इसमें। तो देखिए काफ़ी बच्चे का ये कमेंट आ रहा है, सर कहाँ पर है ITI का जो है पीडीएफ, यहाँ पर जो है अब हटा दिया गया है। तो हटा नहीं है, यहाँ पर देखिए क्या किया गया है, लेटेस्ट अपडेट में जो है नीचे आ गया है, ठीक है। ये जो है अठारह तारीख का प्रोग्राम जो है ये जारी किया गया है, इसलिए जो है नीचे आ गया। तो नीचे आइएगा तब जा कर के आप जो है मिलेगा। तो अब देखिए फाइव नंबर में शो हो रहा होगा, यहाँ पर देखिए डेट एंड टाइमिंग। तो यहाँ से आप लोग जो है डाउनलोड कीजिएगा, ITI कैट वाला जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। कभी काफ़ी बच्चे जो है ये वाला फर्स्ट वाला डाउनलोड कर ले रहे हैं, ये सब डाउनलोड कर ले रहे हैं और कह रहे सर दिख ही नहीं रहा है, कैसे होगा चेक। तो आप लोग इसको स्क्रॉल कीजिएगा ना तो नीचे में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ITI कैट लिखा हुआ है 2024 डेट एंड टाइम, तो इसको डाउनलोड करना है आप सभी को। तो सभी बच्चे इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम जो है पीडीएफ को ओपन कर लेते हैं। इस तरीके से ओपन आप लोग भी कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है girls कैंडिडेट की बात करेंगे हम, बॉयज़ के लिए स्पेशल बता दिए आप सभी को लिए, ठीक है। तो आप लोग उसी हिसाब से आइएगा। एक छात्र कमेंट कर रहे थे सर वेस्ट चंपारण नहीं है और ईस्ट चंपारण नहीं है, तो सभी डिस्ट्रिक्ट का इसमें जारी किया गया, ठीक है। इसलिए आप लोगों को सिर्फ खोजने नहीं आ रहा है, इस वजह से थोड़ा दिक्कत हो रहा है, ओके। तो चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं वोमेन कैंडिडेट का क्या है समस्या। देखिए यहाँ पर girls कैंडिडेट का देखिए इतना जो है कॉलेज है, सभी डिस्ट्रिक्ट में एक एक कॉलेज निश्चित रूप से है, ओके। अब देखिए girls का एक रोल नंबर हम आप लोग को सर्च करके दिखाएंगे और आप लोग भी उसी तरीके से सर्च कर सकते हैं अपना रोल नंबर, बॉयज़ हो या girls, कोई भी कैंडिडेट उसी तरीके से सर्च कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए एक girls छात्र है, उनका जो है हम सर्च करेंगे इसमें, ओके। तो देखिए यहाँ पर लिखते हैं सोलह सौ और उसके बाद देख लेते हैं रोल नंबर उसका, और तीन सौ निन्यानवे है उनका, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिए ये तो हम सर्च किए, अब देखिए क्या समझना है, यहाँ से चार से छः बार जो है इनका शो हो रहा है, ठीक है, क्लियर। यहाँ से देखिए चार से छः बार जो है शो हो रहा है, कॉर्नर में देखिएगा तो। आप देखिए कैसे फाइंड करेंगे, तो यहाँ पर तो आप लोग देख रहे होंगे कब है ये सत्ताईस नौ दो हज़ार चौबीस को फीमेल यूआर कैटेगरी के हिसाब से, ओके। उसके बाद देखिए तो देखिए यहाँ पर जो है इनको बैक करेंगे, ठीक है, यहाँ पर बैक करेंगे इस तरीके से, देख लेते हैं पहले एक नंबर में कहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। और देखिए ये जो है नालंदा डिस्ट्रिक्ट में शो हो रहा है सत्ताईस नौ दो हज़ार चौबीस को, और इस दिन जो है जा सकते हैं, इनका जो पहला डेट जो दिया गया है आपको नालंदा डिस्ट्रिक्ट में, और इस दिन जाएंगे ना तो इनको जो है जनरल iti में एडमिशन होगा। एक वोमेन iti है जिसमें girls का ही पढ़ाई होता है, तो ये जो है जनरल iti जिसमें girls एंड बॉयज़ दोनों का पढ़ाई होता है, ओके। अब देखिए इसमें तो यूआर कैटेगरी के हिसाब से है, तो यूआर कैटेगरी नहीं समझ पा रहे हैं, अनरिजर्व कैटेगरी जो है यूआर कैटेगरी हो गया। आप लोग जाति से बिलोंग करते होंगे तो बीसी, इस ईबीसी, एससी, एसटी जो भी कैटेगरी है वो उसको जो है बाद में रखा गया है। सबसे पहले यूआर कैटेगरी के ही हिसाब से जो है आप लोग का एडमिशन होता है, ठीक है। सीट भले कैटेगरी का दिया जाएगा लेकिन यूआर कैटेगरी के हिसाब से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, क्लियर। उसके बाद देखिए इनको तो एक दिन बता ही दिए, उसके बाद देखिए दूसरा डेट जो रखा गया है इनके लिए, तो इनको जो है बीसी कैटेगरी में दूसरा डेट रखा गया है तीस तारीख को। तो हमारे अनुसार जो है इनको जाना किस दिन उचित रहेगा अभी हम बता देते हैं। और उसके बाद देखिए एक और जो है आरसीजी कोटा है इनका, तीस तारीख को आरसीजी कोटा है, तो यानी कि आरसीजी कोटा का एक ही दिन है और इनका कैटेगरी का भी एक ही दिन है तीस तारीख को, क्लियर। तो ये हो गया जनरल iti में। आप देखिए नेक्स्ट चलते हैं, तो नेक्स्ट ये आएंगे तो फीमेल कैटेगरी में देख सकते हैं यहाँ पर है ना सत्ताईस तारीख को, तो इनका सत्ताईस तारीख को जो है फीमेल कैटेगरी में यहाँ पर वोमेन iti में, ठीक है। तो इनको जो है वोमेन iti में अगर एडमिशन लेना है तो सत्ताईस तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आना होगा, क्लियर। तो सत्ताईस तारीख को इनका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए चले आना है निश्चित रूप से। अगर उस दिन नहीं होता है तब जा कर के क्या करेंगे, तीन तारीख को भी आ सकते हैं वोमेन iti में एडमिशन लेना है तो, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं बीसी कैटेगरी का वोमेन iti में होगा। उसके बाद देखिए एक और है इनका चांस तो आरसीजी कोटा फीमेल कैटेगरी में, तो चार तारीख को फिर फीमेल कैटेगरी का है ऑप्शन, ठीक है। तो इस तरीके से देख सकते हैं छः रोल नंबर आप लोग को दिखाए अलग अलग जगह पे, ठीक है। तो हमारा मानना ये है कि आप लोग जो है वोमेन ITI में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं, क्लियर, अगर वोमेन ITI में एडमिशन लेना चाहते हैं जहां girls का ही सिर्फ पढ़ाई होता है, तो देख लीजिएगा girls का पढ़ाई होता है उस दिन यहाँ पर डेट दिया गया है, ठीक है, सत्ताईस नौ दो हज़ार चौबीस को यहाँ पर रोल नंबर शो हो रहा है। तो आप लोग जो है ये पहला डेट है, सत्ताईस के बाद ही ना अट्ठाईस उनतीस आएगा, तो ये जो है सत्ताईस पहला डेट हो गया आप लोग का। तो इसी दिन जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए चले आइएगा, ठीक है, इसी दिन आ जाइएगा, इसी दिन आप लोग का एडमिशन हो जाएगा, तो नेक्स्ट डे आने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है आप लोग ध्यान में रखिएगा। ओके, आप देखिए ये तो हो गया वोमेन ITI में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं। अब चाहते हैं girls एंड बॉयज़ दोनों पढ़ाई करते हैं, वहाँ पर एडमिशन लेना, तो उस दिन कब आना है, तो देखिए यहाँ पर एक नंबर है ना, एक से छः सौ हो रहा है, तो एक नंबर में जो है सत्ताईस तारीख को ही है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। तो चलिए इनका जो है सत्ताईस तारीख को इनको निश्चित रूप से आ जाना है, ठीक है। वहाँ पर जो है अपना देख लीजिएगा, वोमेन कैटेगरी के हिसाब से एडमिशन लेना होगा, तो डब्ल्यू I T I करके पोस्टर लगा हुआ रहेगा, उधर चले जाइएगा, और नहीं तो जनरल नालंदा डिस्ट्रिक्ट लिख करके रहेगा, अपना नालंदा डिस्ट्रिक्ट में जा कर के एडमिशन वहाँ पर होगा। तो नालंदा डिस्ट्रिक्ट कहने का मतलब है आईएएस संघ भवन में ही होगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, लेकिन वहाँ पर जो है अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट का जो है लिखा हुआ रहता है नाम, क्लियर। और जो है आप सभी का बस गांठ बांध लीजिए, आप लोग का पटना ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा सभी बच्चे का, क्लियर। सभी बच्चे का, काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे थे सर आप मुजफ्फरपुर, गया, मोतिहारी, मतलब बहुत सारे बच्चे का कमेंट था, इसलिए जो आप लोग निश्चित रूप से पटना में ही जिनका रोल नंबर आया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। बस अब जो है बार बार एक ही चीज़ आप लोग रिपीट मत कीजिएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये तो समझ गए आप लोग। चलिए एक और girls का ले लेते हैं रोल नंबर, ठीक है, सैंतालीस सौ दो सौ पाँच। अब देखिए इनका भी जो है girls कैंडिडेट हैं जो कि हमसे जुड़े हुए हैं, तो चलिए इनका देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इनका जो है लखीसराय डिस्ट्रिक्ट है और जनरल ITI में अगर एडमिशन लेना चाह रहे होंगे तो आप आ जाइएगा किस दिन, तो यहाँ पर देख सकते हैं चार तारीख को आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा यूआर के हिसाब से, तो आ जाइएगा। ओके, फर्स्ट नंबर में जनरल हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है दो जगह शो हो रहा है जो कि पाँच तारीख को है। पाँच तारीख को ईबीसी कैटेगरी से भी हो सकता है एडमिशन और बीसी कैटेगरी से भी हो सकता है एडमिशन।
सॉरी आरसीजी कोटा से, ठीक है, बीसी नहीं आरसीजी कोटा से, ओके। तो यहाँ पर जो है आप लोग चार तारीख को ही आ जाइएगा, जिससे कि चार तारीख को एडमिशन हो जाएगा तो अच्छी बात है, पाँच तारीख को आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा, ठीक है। और देखिए काफ़ी बच्चे का ये भी मन में सवाल होगा, अगर चार तारीख को सीट फुल हो जाएगा तो पाँच तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सेंटर से वापस भी जाना पड़ सकता है। तो रोल नंबर जो है सभी का जारी किया गया है, इसमें सीट रहने पर ही जो है एडमिशन लिया जाएगा, क्लियर। उसके बाद देखिए इनका तो आप लोग को बता ही दिए पाँच तारीख को एबीसी, और उसके बाद देखिए इनको वोमेन iti में अगर एडमिशन लेना है तो ठीक है, यहाँ पर देखिए वोमेन iti हो गया। वोमेन iti में कब बुलाया गया है तो यहाँ पर देख लीजिए इनका जो है बुलाया गया है उनतीस तारीख को ही वोमेन iti में बुलाया गया है। तो अब क्या कीजिएगा, आप लोग जनरल iti में लेना होगा तो उस दिन आइएगा, लेकिन आपको वोमेन iti में लेना होगा तो उनतीस तारीख को ही चले आइएगा। पहला डेट जो है उनतीस तारीख को यूआर के हिसाब से है, इसी दिन आकर के एडमिशन ले लीजिएगा, जिससे कि वोमेन iti में हो जाएगा आपका एडमिशन, ठीक है। जो भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते होंगे अपना वोमेन iti में हो जाएगा आपका एडमिशन, ठीक है। तो वोमेन iti में उसके बाद देखिए फिर जो है दो तारीख को ईबीसी कैटेगरी से बुलाया गया है, तो आपको जनरल से ही आकर के एडमिशन ले लेना है। उसका ईबीसी कैटेगरी का टेंशन छोड़ देना है, एडमिशन ही हो जाएगा तो फिर क्या दिक्कत है दूसरे डेट को आना। उसके बाद देखिए एक और डेट बता दे रहे हैं, इनका जो है आरसीजी कोटा का जो है चार तारीख को है। तो हम हमारा जो है मानना है अगर वोमेन कैटेगरी में आपको एडमिशन लेना है, वोमेन iti में एडमिशन लेना है, तो आप लोग सिर्फ और सिर्फ जो डेट दिया गया है यहाँ पर देख सकते हैं, रोल नंबर शो हो रहा है कि नहीं, और उसके बाद देखिए यहाँ पर डेट दिया गया है उनतीस तारीख, तो उनतीस तारीख को आकर के अपना एडमिशन करा लीजिएगा डब्ल्यू I T I में, ठीक है, जिसे हम वोमेन iti बोलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। और देखिए अगर जनरल iti में लेना है, बॉयज़ एंड girls दोनों पढ़ते हैं, तो उस दिन को अगर आना है तो एक नंबर में देख लीजिए यहाँ पर जो है चार तारीख को बुलाया गया है, तो उससे अच्छा ना है चार तारीख को आने से अच्छा है जो उनतीस तारीख को ही आ जाएंगे, उनतीस आठ को ही, जो चार दस को आने से बढ़िया रहेगा। उनतीस तारीख को आकर के अपना एडमिशन ले लेंगे वोमेन iti में, और जहाँ girls सिर्फ पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो इतना से आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए एक बार और उसका जो है निष्कर्ष हम बता देते हैं। तो देखिए फिर से हम बता दे रहे हैं आप सभी, सभी को, जो फर्स्ट डेट शो हो रहा है girls का अगर जनरल iti में admission लेना होगा तो जनरल iti में डेट शो हो रहा होगा तो उस डेट को चले आइएगा। अगर वोमेन iti में admission लेना होगा, ठीक है, तो वोमेन iti में admission लेना होगा तो वोमेन iti में जो डेट शो हो रहा है, ठीक है, जो डेट दिख रहा है उस डेट को चले आइएगा, तो उसमें वोमेन iti में admission हो जाएगा। क्लियर। अब देखिए बॉयज़ का भी देख रहे हैं, दो बार शो हो रहा होगा बॉयज़ का, तो पहला डेट को ही बॉयज़ कैंडिडेट जो भी हैं पहला डेट को ही आ जाइएगा, जो डेट आपको फर्स्ट में शो हो रहा होगा। जैसे कि एग्जांपल बता देते हैं, जैसे देखिए इक्कीस तारीख और बाईस तारीख है ना, तो इक्कीस तारीख को इसमें रोल नंबर आपका शो हो रहा है, तो इक्कीस तारीख को ही चले आइएगा, जिससे कि बाद में इंतज़ार मत कीजिएगा कैटेगरी का, ठीक है। और देखिए दस यहाँ पर जो है इक्कीस तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, उसके बाद जो है कितना सीट बचता है तो सीट मैट्रिक्स जो हम चैनल पे डेली जो है प्रोवाइड करा देंगे, तो आप लोग उसको भी देखते रहिएगा, जिससे कि आप लोग को कोई भी चीज़ मिस नहीं हो। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको ही बेनिफिट होगा। जो बच्चे छोड़ देंगे समझिए उनको लॉस होगा, क्योंकि पटना आ करके वापस भी जाना पड़ सकता है। इसलिए बोलते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसमें कुछ खर्चा नहीं है सब्सक्राइब करने में, ठीक है। आप लोग के हेल्प के लिए कहते हैं, क्योंकि हम हमें जो है बाद में कमेंट आता है सर ये वीडियो नहीं है, ये वीडियो नहीं है, तो हम जो है सभी ज़रूरत के हिसाब से वीडियो प्रोवाइड करा चुके हैं आप लोग के लिए, ठीक है। लेकिन फिर भी वही कमेंट देखने को मिलता है, इसलिए थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, इसलिए बोलते हैं सब्सक्राइब करके रखिएगा। वीडियो जब भी अपलोड हो नोटिफिकेशन मिल जाएगा और देख लिया कीजिए। पाँच से दस मिनट पंद्रह मिनट का वीडियो रहता है, उससे ज़्यादा का तो रहता नहीं है, जो एक आध दो घंटा आपको हम टाइम इंगेज करके रखते हैं, ठीक है। तो उतना देर समय देने से अगर आपको प्रॉफिट है तो अपने लिए टाइम निकालिए, हमारे लिए नहीं, ओके। तो देखिए काफ़ी बच्चे का ये कमेंट आ रहा था सर ट्रेड चॉइस करने का ऑप्शन नहीं मिला, कैसे चॉइस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह सब कुछ हो जाएगा, तो इस तरीके से जो है रखा हुआ रहता है, इसी में से जो है आपको बताया जाएगा जो ये ट्रेड खाली है, ये ट्रेड खाली है, mechanic diesel, welder, moulder, electronic mechanic, electrician, fitter, जो भी खाली होगा सभी ट्रेड का ऑप्शन दिया जाएगा। आप लोग जो बोलिएगा वहाँ पर बस वो ट्रेड जो है जांच पर्ची पे लिख दिया जाएगा, ठीक है। और उसी तरीके से जो है आपको ट्रेड चॉइस करना रहता है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी बच्चे का कमेंट आ रहा था सर डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा। तो देखिए जांच पर्ची लगेगा आपका, पार्ट ए पार्ट बी लगेगा, अलॉटमेंट ऑर्डर यानी कि जो है ये ज़रूरत नहीं है आप लोग को, रैंक कार्ड लगेगा, ठीक है, क्योंकि इसका ज़रूरत अब नहीं है। उसका बाद iti का एडमिट कार्ड लगेगा ही लगेगा, रैंक कार्ड आपका लगेगा ही लगेगा, बायोमेट्रिक अटेंडेंस तो हो ही जाएगा। उसके बाद यहाँ पर फोटोग्राफ आपका लगेगा और एडमिट कार्ड लगेगा आपका, मार्कशीट लगेगा जो कि टेंथ का होगा, ठीक है, ओरिजिनल प्रमाण पत्र लगेगा, चरित्र प्रमाण पत्र होगा तो लेते आइएगा, नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट तो लगेगा ही लगेगा, जिसे सीएलसी हो, एसएलसी हो या टीसी हो, इसका ओरिजिनल लगेगा। जाति प्रमाण पत्र लगेगा, आवासीय लगेगा, क्लियर। उसके बाद आधार कार्ड का फोटो कॉपी लगेगा। तो ये सब जो है डॉक्यूमेंट लगेगा। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते होंगे तो ले लीजिएगा, लेकिन इसको इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। इसको आप लोग इग्नोर कीजिएगा, इसका ज़रूरत नहीं पड़ता है, क्लियर। तो देखिए अगर उसका स्क्रीनशॉट लिए हैं तो ठीक है, नहीं तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिएगा। जांच पर्ची हो गया, बायोमेट्रिक फॉर्म हो गया, part A part B, rank card allotment order हो गया, टेंथ का सभी सर्टिफिकेट जो है, प्रवेश पत्र, औपबंधिक प्रमाण पत्र, अंक प्रमाण पत्र, मूल प्रमाण पत्र, आवासीय जाति, ईडब्ल्यूएस होंगे तो EWS, SLC, Aadhaar card, photograph छः कॉपी से ज़्यादा ले लीजिएगा, ठीक है। और देखिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपका जमा हो जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इसलिए उसका कलर प्रिंट करा करके अपने पास रख लीजिएगा और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट बाद में कॉलेज में मिलेगा, ठीक है। कॉलेज में एप्लीकेशन लिख करके दीजिएगा तब मिलेगा, कोई भी ज़रूरत पड़ेगा तो। और देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा उस टाइम जो है फ़ीस नहीं लगता, इस चीज़ को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। आप लोग का फ़ीस लगेगा, कॉलेज में लगेगा, ठीक है। तो कॉलेज में जितना भी फ़ीस होगा हज़ार ग्यारह सौ से नीचे ही सबका फ़ीस है, ज़्यादा फ़ीस नहीं है सरकारी ITI का, ठीक है, गवर्नमेंट ITI का। इसलिए आप सभी बच्चे निश्चिंत होकर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए और admission लीजिए और पढ़ाई कीजिए। तो देखिए जैसा कि हमने आपको वादा किया था फर्स्ट में जो आप लोग को गिफ्ट हम प्रोवाइड करा रहे हैं, तो चलिए नंबर लिख लीजिए हमारा, अगर लिखना चाहते होंगे और कोई ज़रूरत पड़ेगा इमरजेंसी तब जा कर के फ़ोन कीजिएगा, ठीक है। तो लिख लीजिए eight two two seven zero six zero seven double one, ठीक है। तो ये नंबर आप लोग नोट करके अपने फ़ोन में सेव कर लीजिएगा। बाय the way कभी ज़रूरत पड़े तो मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर भी है और कॉलिंग नंबर भी है, ठीक है। तो फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, बिरासी सत्ताईस जीरो साठ सात सौ ग्यारह, ठीक है। तो ये रहा आप लोग के लिए गिफ्ट। सभी बच्चे, काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे थे पहले, तो वीडियो को रोक करके आप लोग जो है लिख लीजिएगा, क्योंकि अब जो है ITI में चांस नहीं है, इसलिए जो है आपको नंबर प्रोवाइड करा दिए हैं। कोई भी चीज़ मिस नहीं हो, आप लोग बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा तो एक भी चीज़ मिस नहीं होगा, ठीक है। इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा आप सभी। और जो भी वीडियो हम अपलोड करते हैं उस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर आप लोग देखा कीजिएगा, आप लोग के लिए ही फ़ायदेमंद रहेगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिएगा, अपने परिवार का ख्याल रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि जो है डेली हम पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो कितना सीट बचा है फर्स्ट दिन जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद उस डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है।
इसलिए जो है ध्यान रखिएगा। तो चलिए वीडियो देखने के लिए, महत्वपूर्ण समय देने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद।